नसीम सहा ने फे का हेलमेट और बैट पाकिस्तान ने ऐसे मनाया अफगानिस्तान पर जीत का जसन बावाराजम की अगवाई वाली पाकिस्तान किरके टीम ने गुरुवार रात अफगानिस्तान को दूसरे वंडे में मातर एक विकेट से धूल चटाई इस जीत के बाद पाकिस्तानी खिलाडियों का रियक्सन सोसल मीडिया पर खूब वाईरल हो रहा है पाचासवे ओवर की पांच वी गेंड पर चौका लगा कर टीम को जीत दिलाने वाले नसीम साहा ने बैट और हलमेट जमीन को पेक कर पूरे स्टेडियों में दौर लगा दी वहीं डगाउट में इमा मुलक से लेकर बावा राजम तक और पाकिस्तान टीम के कोचिंग स्टाफ का रियक्सन देखने लायक था अफगानिस्तान ने इस मुकाबले में पहले बल्लेवाजी करते हुए रह्मनला गुरवाज के सतक के दम पर तीन सो रन बोर्ट पर लगाए थे इस स्कोर को पाकिस्तान ने एक गेंट सेस रहते चेश कर लिया और तीन मैचों की इस सीरीज में दो जीरो की अजेवड़त बना ली पाकिस्तान की पारी का आखरी ओवर काफी रोमान चक था 49 ओवर में सादाव खान ने सोला रन बटोर कर अपनी टीम की मैच में वाफसी कराई थी आखरी ओवर में अब पाकिस्तान को जीत के लिए मात्र 11 रनों की दरकार थी और उनके हातों में दो विकेट सेस थे सादाव उस समय 48 रन बना कर खेल रहे थे 50 में ओवर की पहली गेंद पर फारूगी ने सादाव को नोन स्ट्राइक एंड पर रन आउट कर मैच को अफगानिस्तान की और जुका दिया सादाव का विकेट पाकिस्तान के लिए काफी बड़ा जटका था गेंद डालने से पहले उन्होंने क्रीज छोड़ दी जिसका खामियाजा उन्हें अपने विकेट के रूप में चुकाना पड़ा हाला की ओवर की पहली और पांच भी गेंद पर नसीम सा ने दो दंदनाते हुए चोके लगा कर अपनी टीम को ये जीत दिलाई अफगानिस्तान पर जीत दर्च करने के बाद नसीम ने जमीन पर अपना हेलमेट और बैट फेक दोड़ लगा दी इस दोरान हारिस राओ भी उनके पीछे दोड़ पड़े डगाउट में बैटे पाकिस्तानी खिलाडी और स्टाफ का रियक्शन भी देखने लाइक था